नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक पर फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारी आज की एक और नई वीडियो में दोस्तों आपको पता है हम अपने चैनल पर जो हमारे बिगनर्स हैं ऑप्शन टेडिंग करते हैं उनको लोसेज ना हो इसी लिए उनको हम नई नई स्टेटेज रहे उसमें उनको लस बिल्कुल भी ना हो तो दोस्तों हमेशा मैं आपको अपनी वीडियो बें बोलता हो कि जबी है और सीखना चाहते है तो आप जल्दी से हमारे चैनल को कर लिजे सब्सक्राइब और एक बार हमारे चैनल में जाएए और वीडियो आप देखें वहाँ पर आपको नहीं नहीं हर तरीकी की स्ट्रेजी सीखने को मिलेगी जिसमें की लॉसेज होने के चांसेज बहुत ही जादा कम हो जाते हैं और अ अगर वो रेगुलर इस इस्ट्रेजी पर काम करते हैं तो तो मैं जो भी मेरे बिगनर्स भाई अभी यह देख रहे हैं वीडियो तो उन सभी से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को पूरा देखिए अगर आपका कोई भी डाउट होता है इस इस्ट्रेजी को लेके तो आपको उसका reply जरूर करेंगे तो देखो दोस्तों आज की स्ट्रेजी ओने वाली है वह मारी option के उपर ही ओने वाल तो ऐसा तो नहीं है कि कभी भी बिल्कुल भी loss नहीं होगा losses होंगे लेकिन losses होंगे बिल्कुल छोटे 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 losses होंगे तो उनको हम easily recover कर सकते हैं जो भी हमारा next trading session होगा उसमें हम उसको असनी से recover कर लेंगे तो आज की strategy हमारी दोस्तों मैं थोड़ा सा एक बार overview देता हूँ उसके बाद हम चलेंगे laptop screen पर और वहाँ पर आपको step by step समझाएंगे कि ये position हमें किस तरीके से लगानी है उसको किस तरीके से apply करना है nifty में करना है bank nifty में करना है या किसी stocks में करना है तो वो सारी चीजे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो ये basically कहा हमारा इसको हम options के अंदर करेंगे एक बार हम bank nifty के अंदर करके आपको दिखाएंगे और इसका back test भी करके दिखाएंगे so that आपको पता लग सकें कि अगर हम ये वाली strategy apply करते हैं bank nifty के अंदर तो हमें किस तरीके से profit और किस तरीके से losses होते हैं और profit की probability और profit कितना है और अगर loss होता है तो loss का हमारा ratio कितना है तो ये सारी चीजे हम आपको इस वीडियो में आगे बताएंगे तो वीडियो को दोस्तो अंत तक जरूर देखिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तभी इसको like करना अगर अच्छी ना लगे तो बिल्कूर भी like मत करना तो दोस्तो इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे ये बताने वाले ये वाली strategies में बताने वाले है कि माल लीजिए अगर आप कोई options buy करते हैं चाहे वह call हो चाहे वह put हो तो आप क्या करते हैं नेग्ड call buy कर लेते हैं या फिर नेग्ड put buy कर लेते हैं तो उसमें क्या होता है हमारे losses के chances क्या होता है बढ़ जाता है और जितना भी हमने premium वहाँ पे पे किया होगा मान लीजिए आपने call option buy किया तो उसका अगर price seller होगा 50 rupees तो 50 into 50 कर लिजए अगर nifty में कर रहे हैं तो कितना हो जाएगा वह पूरा का पूरा आपका loss होने loss हो जाएगा अगर आपके market आपके favor में नहीं गई तो अगर opposite direction में आएगी तो आप क्या करोगी या तो stop loss place करोगे stop loss hit हो गई होगा आपका या फिर आप क्या करोगी कि जल्दी से अगर थोड़ा profit हो रहा होगा आपके favor में गई market तो आप क्या करोगे उसको जल्दी से book कर लोगे लेकिन इस video में हम आपको बताएंगे कि आप ये वाली strategy पूरे एक हफते के लिए लगाएंगे एक हफते बाद आप देखोगे अगर आपका view ठीक है आपनी जो analysis क्या है लेकिन ये strategy लगाने से strategy सीधा आपने प्लेस कर दी लेकिन ऐसा नहीं करना है आपको सबसे पहले analysis करना है अगर analysis करना नहीं आता है कि हम कैसे पता लगाए कि market हमारी आने वाली एक हफते में bullish रहीगी या फिर भी रहीगी तो यह हमने अपने channels पे डाले हुए वीडियो तो आप वहाँ पे जाके उसको देख सकते हैं सीख सकते हैं कि किस तरीके से हम उसको जान सकते हैं कि market हमारी bullish भी है या फिरish भी है तो इसमें हम क्या करेंगे call buy करेंगे लेकिन साथ की साथ उसको hedge करकी भी चलेंगे और पूरा एक हफते के लिए हम उसको hold करके रखेंगे यह हमारी overnight position होने वाली है अब इसमें क्या होगा दोस्तों अगर हमारी market हमारे favor में गई तो हमें मैक्सिमम profit होगा और अगर हमारी opposite direction में भी जाने लगती है तो किस तरीके से लगानी है call side अगर लगानी है तो किस तरीके से लगानी है ताकि मेरे beginners भाई अच्छे से सीख सकें इसको और अपनी ट्रेडिंग लाइफ में इसको apply करें strategy को चलिए दोस्तों एक बार laptop screen पर चलते हैं और हमापे step by step आपको बताएंगे कि किस तरीके से apply करनी ह कब apply करनी है और कितने time के लिए apply करनी है यह सारी चीजे समस्ते हम laptop पर यह आगे हम अपनी laptop screen पर और यहाँ पर आपको step by step एक बार apply करके दिखाते हैं और उसका एक बार back test भी करके दिखाते हैं जिससे कि आपको आसानी हूँ पता लग जाए कि किस तरीकिसी इसको apply करना है और यह किस तरीकिसी काम करती है तो यह इस डिखी लगाने से पहले मैंने सबसे पहले आपको बोला कि आपको first क्या करना है अपना मैं ही आपर एक बर mention कर देता हूँ यहाँ पे जो हमारा first point है वो क्या करना है आपको analysis करना है कि market हमारी upside है या फिर downside है ठीक है सबसे पहले आ अची कि market आने वाले एक हपते के अंदर हमारी उपर की तरफ जा सकती है या फिर नीचे की तरफ जा सकती है तो यह जब हम apply कर लेंगे दोस्तों यह one side हमारी strategy होने वाली है मतलब चाहे इसको हम उपर की तरफ लगाए या फिर नीचे की तरफ लगाए इसी एक side हमें यह strategy ल दिन के नेक्स डे का होता है फ्राइडे तो यह हमें समलिक तो इससें लगादी लगानिया आपने फ्राइडे वाले तो इस तडीड हमापट करने के फ्राइड को इसमें ट Ouch नूव एक नार नौ दस किवाज 9-10 के बीच में आप इसको apply कर सकते हो ठीक है अब यह बतारों में आपको bank nifty के अंदर आपको करने है bank nifty में क्या होता है न दोस्तों हमारा movement काफी अच्छा होता है काफी जादा volatile होती है market तो वहाँ पर अगर एक side move आता है तो काफी जादे points हमें मिल जाते है इसलिए हम इसको पहले bank nifty में करके दिखाने वाले आपको उसके बाद इसको दिखेंगे कि किस तरीके से यह nifty में काम करती है तो यह 3 points हो गया हमारे सबसे पहले आपको क्या करना है analysis करना है कि market हमारी uptrend में या फिर downtrend में ठीक है उसके बाद क्या करना है यह जड़ी लगानी हमको Friday वाले दिन और टाइम क्या रहेगा साड़े नों से 10 के बीच में आप इसको कभी भी लगा सकते हैं और यह रहने वाली दोस्तो weekly strategy तो इसको हम पूरे एक हफ्ते के लिए hold करके रखेंगे इसको हमें काटना नहीं क्यूंकि हमारे जो risk के chances है वह काफी जादा कम है अगर हमारी मार्केट हमारी opposite direction में जाती है गलत हो जाती है तो हम इतना ज्यादा loss नहीं होगा कि हम उसको next trading में अपना recover ना कर पाए ठीक है तो इस strategy दोस्तो हमेशा ऐसी बनाई है कि छोटे छोटे losses हो और अगर मान लीजिए आप call buy कर रहे है तो उसमें क्या होता है जितना भी premium आपने पे पे क्या होता है वो क्या होता है पूरा का पूरा आपका risk होता है ठीक है अगर market आपकी opposite direction में जाने लगती है आपने call buy के लेकिन market क्या होगा डाउन जाने लगी तो महाँ पे क्या होगा या तो आप अपना stop loss लगा होगे या फिर उसको hold करके बैठे रहोगे इस उमीद में कि market यहां से reverse आएगी उपर की तरफ जाएगी लेकिन होता है market नीचे ही जाके expire हो जाती है तो उसके क्या होता है हमा उससे skip ना करें ठीक है तो अब यह सारी चीज़े आपने देख ली कि किस तरीके से हमें कब apply करनी है और क्यों apply करनी है मैंने यह भी बता दिया आपको ठीक है तो अब यहां पर देख लेते है जरा strategy है क्या उसको किस तरीके से apply करना है अब एक बार यह सीख लेते है तो दे है तो चलिए हमें ही पता लगे market हमारी uptrend हो सकती है आने वाले एक हफते के अंदर अब देखो यार यह तो कोई 100% नहीं कह सकते है कि market uptrend ही रहेगी हो सकते है थोड़ी सी उपर जाए फिर वापस से नीचे आजए लेकिन हम अपने आपको secure रखके trade लेंगे इसलिए हम क्य अगर वो trading कर रहे हैं option trading कर रहे हैं तो without strategy या without hedging कभी भी मत करें ठीक है तो चलिए अभी हमारा view के upside है तो यहां पर हम जड़ा एक बड़ स्टार्ट कर लेते हैं हम इसको apply करेंगे मार्च में एक सेकेंड हम इसको April में करेंगे ठीक है तो April में हम स्टार्ट करेंगि यह अच्छा Thursday के बाद हमें Friday को apply करने हैं तो हम क्या करते हैं मार्च में करते हैं March में हमारा यह आ गया Friday Thursday 30 था था तो हम क्या गरेंगे इसको Friday को apply करते हैं तो मैं 31 यहाँ पर March select कर लेता हूं और टाइम सुबह 9.30 में आपर time select कर लेता हूं time select हो गया अभी यहाँ पर हम क्या करना है अपनी next expiry date लेकर लिए जैसे यह 6 April है हम इसको 31 March को apply कर रहे हैं साड़े 9 बजे कपड़े करें 6 April के लिए क्योंकि जो next हमारा expiry date है वो 6 April है तो अग हमारा view हमने देख लिए हमें लग रहे है कि तो उस case में क्या होगा हमें 7,846 रुपे का loss हो जाएगा तो हमें क्या करना है इसी loss को क्या करना है reduce करना है कम करना है तो क्या करेंगे हम यहाँ पर हम भाय कर लेंगे एक अपनी hedging वाली position तो अब हम इसी क्या करेंगे जब हमें लग रहा है मार्केट हमने analyze की हमें लग रहा है कि 400-500 पॉइंट एक हफ्ते के अंदर मार्केट उपर की तरफ जा सकती है तो हम क्या करेंगी 400 लग रहा है क्या करना है एक लोट हमने क्या अगर आ बाय किया फिर एक लोट क्या कर दिया हमने यहाप इसे तो यह जैसे आप करोगे तो यहाप आप देखोगे पहले जो हमारा 7000 कुछ का लोज दिखा रहा था एक तो वो reduce हो गया वो 5000 में convert हो गया ठीक है दूसरा हमारा जो पहले profit था unlimited वो क्या हो गया हमारा limited हो गया है वो fix हो गया है उसे ज़्यादा में profit नहीं होगा अगर favor में हमारी जाती है market तब भी और सबसे अची चीज दोस्तों यहाँ पर क्या है यह hedging position लगाने के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ 28000 रुपे चाहिए होंगे 28000 रुपे अगर आपके पास है तो आप safe रहके यह वाली strategy असानी से लगा सकते हैं इसका फाइदा उठा सकते है ठीक है तो चलिए अब एक बार इसका back test करके देख लेते मार्किट ने आने वाले एक अपते भी 6 तरीक तक किस तरीके से behave किया तो मैं यहां से इसको सीधा end of the day करता हूं दोस्तों क्योंकि अगर मैं दीरे दीरे करूंगो तो time काफी जादे लंबी वीडियो हो जाएगी आप भी नहीं देखोगे तो अभी देखो यहां पर 802 रुपे का हमारा यह profit दिखा रहा है आपको दिख रहा है यह 802 रुपे का हमारा profit चल रहा है तो मैं सीधा इसको next delay के चलता हूं अभी यहां पर देखे 3 April आ चुका है दोस्तों 3 April को हमारा 310 रुपे का profit है market हमारे favor में ही जा रही है तो इसको थोड़ा सा और आगे लेके चलते हैं अभी दिखे सीधा 4,352 रुपे के यहां पर profit होने लगा market हमारी पूरी-पूरी favor में आगे आपको डरने की जरूरती नहीं क्यूंकि आप यहां पर hedging लगा के बैठे हुए हो अगर market हमारी opposite भी आ जाती है तो भी हम क्या करेंगे उसक इसको hold कर सकते हूं या फिर 4,000 रुपे का profit आपको 12% जो आपकी capital यूज़ ही हो उसको 12% यहां पर profit मिल रहा है तो या तो आप इसको लेके निकल सकते हो या फिर wait कर सकते हो चलिए हम wait करते हैं और देखते हैं next day क्या हुआ next day दोस्तों जहां पर हमारी market इससे पहले थी पांस तारिक हो थी वही पर expire हुई है और यहां पर जो हमारा maximum profit हुआ है 7,490 रुपे हमें maximum profit हो गया यह हमारा profit हो गया चलिए अब यह आपको प्रता लगए कि यह किस तरीके से करते हैं अब जो इसमें देखो इहां पर हमारा position जिशंती वो क्या होगी एक तो इंदमनी होगी है और जो हमें लग रहा था कि 500 पॉइंट उपर जा सकते है market और वो exact 500 ही पॉइंट उपर गई है तो यहां पर हमें क्या हो गया profit हो गया अब इस वाली position को हम कर देते हैं square of यह हमें 7000 का पहली वाली इसमें profit हो गया तो इस तरीके से अब करते हैं अब मान लिजे हमारा भी हो जाता है गलत हम वापस से उसी पे लेके चलते हैं इसको हमने 31 मार्च को apply की थी सुबा 9 बच के 30 मिनट पे हम वही यहां पर time select करेंगे सुबा 9 30 पे अब मान लिजे हमें लग रहे हैं कि market नीची की तरफ जाएगी और आप क्या करते हो गलत यहां पर अपनी ले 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 तो क्योंकि market तो अभी हमारी उपर की तरफ गई थी तो यहां पर हम क्या करते हैं same position put की side लगाते है तो देखेंगे हमें कितना loss होगा और किस तरीके से होगा तो यहां पर हम में क्या लग रहा है कि market हमारी नीचे की तरफ जाएगी तो यहां पर हम गलत होते हैं और यहां पर हम एक put की side अपनी ही same position बना लेता है तो ATM पे जहां भी हमारी market चल रहे होगी वहां में एक load में buy करना है put उससे 500 point नीचे आ जाते है जितना आपको लग रहा होगा कि इतनी market नीचे जा सकती है उतना हम क्या गरेंगे नीचे की तरफ आ जाएंगे तो एक दो तीन चार पांट मैं यह 500 point नीचे आ जाता हूं 40,000 पर एक load put का sale कर दूँगा अब देखो यहां पर है maximum profit हमारा 8157 का हो सकता है लेकिन कब जब market हमारी favor में जाएगी मतलब market नीचे और जो maximum loss है अगर हम इसको नहीं बाय करते हैं चलिए हम हैजिंग वाली position एक बार को माल लेते हैं हमने नहीं लिये तो हमें कितना loss यहां पर दिखा रहा है maximum loss 8301 रुपे का maximum loss है अगर हम हैजिंग वाली position नहीं लेते हैं अब हम hedge वाली position ले लेते हैं तो क्या होता है जैसे हमने hedge वाली position ली तो हमारा loss जो 8000 था वो सीधा सीधा उसका half हो गया 4000 रुपे हमारा पूरा पूरा loss हो जाएगा अगर market हमारे favor में नहीं रहते हैं तो अब इसको हम थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं सेम वही 6 तारिक तक लेके चलेंगे और देखेंगे हमें कितना loss हो time मिल जाता है अपनी position को square off करने का अब अगर यह नेक्ड हमारी यहां पर buying होती हमने कोई hedging position नहीं लगा रिखी होती तो यहां पर हमें अभी 32-33 रुपे का loss दिखा रहा है यह हमारा कम से गम 4-5000 रुपे का यहां पर loss दिखा रहा होता अगर हमने hedging वाली position नहीं लिए होत position भी profit देता है तो वो profit और जो हमें loss हो रहा है वो minus होके यह हमें यहां पर मिलता है तो इसलिए हमेंसा मैं आपको suggest करता हूँ कि अपनी strategy बनाके ही कभी भी लो तो trade लो चलिए थोड़ा सो और आगे बढ़ाते ही यह 6 April आ चुका है यहां पर देखो अभी 3800 का यह सुबह 9. बजे कई टाइम है 3815 रुपे का loss हो रहा है इसको end of the day करते थे तो हमें पूरा पूरा जो 4343 रुपे का loss था वो पूरा loss हमें हो गया है लेकिन अगर हम negative buy करते put तो क्या होता हमें 8000 का पूरा पूरा loss यहां पर होता है लेकिन हमें क्या करा उसको hedge किया और इस तरीके से हम हमारे week होते हैं तो चारो week हो में आपको loss ही होगा चलो मान लेते हैं हमें चारो week loss भी होता है तो कित्रा हो जाएगा चार चोख 16000 रुपे हो जाएगा और अगर हम negative buy करते तो क्या होता 8000 रुपे कहा हम एक उसमें loss दिका रहा था तो आठ चोख 32000 रुपे हमें पूरा पू करने चाहिए और जो मैं इस्टेडिजिस आपको सिखाता हूं प्लीज आप उसको फोलो गरो उसको एक बार अपलाई करो अगर आपको किसी भी तरीके कर डाउट होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं तो थैंकि सो मस्ट दोस्तों अगर आपने अभी थग मारी वीडियो दीके आपको बहुत बहुत दन्यवाद और अगर आपका कोई भी डाउट हो कुछ कोशन्स हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं तैंकि सो मस्ट दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ